Gautam और Yashica partners हैं जो प्रॉफिट शेयर करते हैं आपस में in the ratio three is to two. उन्होंने Asma को पार्टनर बनाया और Gautam ने अपने शेयर का 1/3 और Yashica ने अपने शेयर में से 1/3 सेक्रीफाइस किया इन फेवर ऑफ Asma. आपसे कहा गया नया profit-sharing ratio निकालिए। तो बच्चों ध्यान रखिएगा कि जो Gautam है वो जो सेक्रीफाइस कर रहा है वो कर रहा है 1/3 ऑफ हिज शेयर, ठीक है बच्चों। और जो Yashica है वो कर रही है 1/10 फ्रॉम हर शेयर, हिज या हर जो भी समझ लीजिए बच्चों। तो बड़ा फर्क है दोनों बातों में, यानी कि जो Gautam का सेक्रीफाइस है वो 1/3 नहीं है, उसके शेयर का 1/3 है, जो भी उसका शेयर होगा उसका 1/3, तो उसका शेयर है 3/5। तो Gautam जो सेक्रीफाइस कर रहा है वो कर रहा है three fifth of, sorry, 1/3 of 3/5, ठीक है बच्चों। और Yashica, Yashica का जो सेक्रीफाइस है वो एग्जैक्टली 1/10 ही है, उसको हमें 1/10 ऑफ Yashica शेयर नहीं कहना क्योंकि वो सेक्रीफाइस फ्रॉम लिखा है, तो इसका मतलब Yashica का जो सेक्रीफाइस है वो 1/10 ही है। और जो Gautam का सेक्रीफाइस है वो ऐसे आएगा बच्चों, 1/3 इंटू 3/5, जो कि निकल कर आएगा 1/5, जिसे हम चाहें तो लिख सकते हैं 2/10, ठीक है बच्चों। और रही बात Yashica के सेक्रीफाइस की, वो आपको क्लियरली दे रखा है क्वेश्चन में 1/10। तो इस ऑफ और फ्रॉम के फर्क को समझिए बच्चों। ऑफ है तो मल्टीप्लाई करके निकलेगा सेक्रीफाइस, फ्रॉम लिखा है तो इसका मतलब सेक्रीफाइस क्लियरली गिवन है, ठीक है बच्चों। अब रही बात सेक्रीफाइसिंग रेशियो की, तो आप इन्हें सेक्रीफाइस, इनके सेक्रीफाइस कंपेयर कर लीजिए, तो उनका सेक्रीफाइसिंग रेशियो तो आ गया two is to one, two by ten और वन बाई टेन का रेशियो निकालेंगे तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो तो आ गया बच्चों टू इज टू वन, ठीक है बच्चों। अब रही बात नया शेयर निकालने की, तो नया शेयर निकालने का फॉर्मूला होता है ओल्ड शेयर माइनस सेक्रीफाइस। तो अगर हम Gautam के नए शेयर की बात करें तो Gautam का नया शेयर कुछ ऐसे आएगा बच्चों, जितना उसका पुराना शेयर था that is three by five, उसमें से उसका सेक्रीफाइस जो कि टू बाई टेन है उसे माइनस कर दीजिए, ये आ जाएगा फोर बाई टेन। सही है बच्चों। Yashica के नए शेयर की बात करें तो Yashica का नया शेयर आएगा जितना उसका पुराना शेयर था माइनस जितना उसने सेक्रीफाइस किया, ये आ जाएगा थ्री बाय टेन। सही है बच्चों। अब रही बात Asma के शेयर की, तो Asma का जो शेयर है वो आएगा बच्चों जितना उसे Gautam से मिला टू बाय टेन, जितना उसे Yashica से मिला वन बाय टेन, जोड़ दीजिए, ये हो गया थ्री बाय टेन। ठीक है बच्चों। तो अब रही बात नए रेशियो की, तो four by ten, three by ten, three by ten, इससे इनका नया रेशियो हो गया four is to three is to three. और इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया बच्चों। ठीक है बच्चों।